तो हर्याना में क्लीन सुइप का दावा करने वाली बीजिपी को सरकार बनाने के लाले पड़ जाएंगे किसी ने नहीं सोचा था लेकिन चुनावी राश्विती का यही चरिक है कभी बंपर सफलता मिल जाती है तो कभी उमीदे भी धरी रह जाती है हर्याना चुनाव के रज़र्ड ने बीजिपी आला कमान के माते परचिंता की लकीरे गहरा दी है हर्याना विधान सभा चुनाव के नतीजों और मिल रहे रुज़ानों के बाद राजी की सत्ताधारी पार्टी बीजेपी के मनोहर लाल खटर की सरकार की वापसी मुश्किल नजर आ रही राजी में त्रिशंकु विधान सभा के संकेत साफ साफ जलकने लगी हालांकि बीजेपी अब भी सबसे जादा सीटों या रुज़ानों के साथ सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उबरी है इसके साथ ही ये भी सफ़श्ट हो गया कि राजी की अगली सरकार की चावी अब दुश्यन्च चोटाला के हाथ में इनके साथ कई निर्दली विधायकों का महत्व भी बढ़ गया है राजी में बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच जबर दस टक्कर देखने को मिली है दुश्यन्च चोटाला की पार्टी जेजेपी दस सीटों के साथ तीसरे निमबर पर है निर्दली समयत अन्य दलों के खाते में आट सीटें दिखाई दे रही है 90 सदस्यों वाली विधान सवा में बहमत का जादू यांकड़ा 46 है इस लिहास से देखें तो ताजा रुजानों के आधार पर बीजेपी को बहमत का जादू यांकड़ा जुटाने के लिए मशक्कत करनी पड़ेगी अगर बीजेपी जेजेपी को साथ ले लेती है तो उसकी सरकार बननी तेह हो जाएगी लेकिन जेजेपी के सियासी दाउं पेज और रुख से ऐसे समीकरण बनना आसान दिखाई नहीं दे रहा उधर दूसरे नमबर पर चल रही कॉंग्रेज जिसके पास 30 से जादा सीटें दिखाई दे रही है ऐसे में सरकार बनाने के लिए उसे जेजेपी की जरूरत होगी है चुनाबी मिजाज और सियासी समीकरणों की बात करें तो जेजेपी कॉंग्रेज को समर्थन दे सकती है लेकिन इसके लिए कॉंग्रेज को बड़ी कीमत चुकानी होगी दुश्यन चोटाला, उपो मुख्यमंत्री का पद और कई दमदार मंत्रालेओं की मांग कर सकती है आईन एलडी भी कॉंग्रेज को समर्थन दे सकती है राजनेतिक जानकारों का मानना है कि कॉंग्रेज जो पिछले पांस साल से राजी की सत्ता से बाहर है बीजेपी को रोकने के लिए किसी भी समझोते के लिए तयार हो सकती है ऐसे में सवाल ये है कि बीजेपी की ये हालत होई क्यों दरसल ओवर कॉंफिडेंस बीजेपी को ले डूबा हर्याणा में 75 से जादा सीटें जीतने का दावा किया गया था 35 से 40 सीटों के आसपास पार्टी से मट गई विपक्ष को कमजोर आंकर चलना महंगा पड़ा हर्याणा का मूड भापने में बीजेपी नाकाम रही अनुच्छे 370 और राष्टवाद के मुद्दों पर वोट नहीं पड़ा कॉंग्रिस के निताओं को भी अंदाजा नहीं रहा होगा कि बिना किसी रंड़नीती और बगावत को जिलते हुए वो बीजेपी को 50-50 की लड़ाई पर मजबूर कर देगी अब पार्टी जेजेपी के दुशन चोटाला के साथ मिलकर सरकार बनाने की कोशिश कर रही है कल दिल्ली में जेजेपी की बैठक है और उसमें फैसला लिया जाएगा हर्याणा में बीजेपी के खाप तूटने के पांच बड़े कारण नज़र आ रहे है जिन मेंसे एक है किसानों का गुसा हर्याणा में मनोहरलाल खटर की सरकार ने किसानों से बड़े बड़े वादे किये थे जिसमें किसानों से उनकी फसल को खरीदने का वादा किया गया था ये वादा बीजेपी ने चुनाबी घोशना बत्र में किया था लेकिन सच्चा ये है कि खट्टर सरकार इस मामले में बुरी तरह से फेल हो गए किसानों के हित में बीजेपी सरकार ने कोई कदम उठाए ही ने और इसका खामियाजा भुगत ना इसका एक और कारण है खट्टर एंड कमपनी का बड़ बोला मीडिया में जब दी सियम खट्टर से उनकी सरकार की योजनाओं के बारे में पूछा जाता था तो वो बजाय को इस सीधर जवाब देने के बड़ी बड़ी बाते करते थे और कई बार उनके बयान मीडिया में सुर्खियां बन जाते थे फिर दिल्ली में बीजेपी को सफाई देनी पड़ती थे महिलाओं के साथ अपराद भी नीतिफ पांच सालों में हर्याना में महिलाओं को लेकर कई अपराद की घटनाएं हुई हैं और आंकड़े भी बताते हैं कि हरियाना में महिलाओं के खलाफ अपराद बढ़े हैं। इन घटनाओं को लेकर सरकार के मंत्रियों का रवया भी ठीक नहीं रहता था। इसके अलाबा मंदी का आसर भी एक कारण है। हालांकि मंदी के पीछे राज सरकार का सीधा कोई रिष्टा नहीं है लेकिन अगर पानीपत के कंबल उद्योग से जुड़े व्यापारी परिशान है तो इसका घुसा उसी पर उतारेंगे जो सामने होगा। दरसल इस समय बीजेपी सरकार काफी कठिन वक्त से गुजर रही है। लोकसभा चुनाब से पहले व्यापारियों को लगता था कि मोदी के पीएम बनते ही हाला सुधर जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस जनादेश का एक और कारण है बेरोजगारी। एक और मंदी के वज़े से निजीक शेत्र में नौकरियां जा रही हैं तो दूसरी और हर्याणा बेरोजगारी के मामले में नंबर वन पहुंच किया। खटर सरकार के कारिकाल में राजे में निवेश नहीं हुआ जिससे नौकरियों के अफसर बढ़ते हैं। जाहिर है इस मुद्दे ने बीजेपी को डेंट किया है। अब बीजेपी के लिए ये हार एक सबक है। सबक ये कि एक ही मुद्दा हर चुनाब की नई अपार नहीं लगा सकता। लोकल लीडर्शिप पर चुनाब का रुख बहुत निर्भर करता है। जनता से जुड़े मुद्दों को एड्रस किये बिना सरकारें नहीं चलेंगी।